Hello guys, welcome back to Be the topper. This is chapter 7 class 10th FMM mutual fund. जिससे पहले जिसका चैप्टर 6 मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ विच वाज अबाउट डिपॉजिटरी। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो एक बार उसको चेक कर लेना, ठीक है। और इस वाले वीडियो में हम लोग चैप्टर 7 को स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो विदाउट फर्दर अडू चलो शुरू करते हैं चैप्टर 7। और देखो सबसे पहले म्यूचुअल फंड का चैप्टर है, तो आई होप यार सबको म्यूचुअल फंड पता होगा कि क्या होता है, क्योंकि एस ए वन में भी अ, मैंने आपको Handwritten Notes भी दिए थे, मैंने वीडियोस भी बनाए थे, तो आपको पता चल गया होगा। बट अगर फिर भी नहीं पता, मान लो मैं थोड़ा सा एक बता देती हूँ। म्यूचुअल फंड क्या होता है, बेसिकली एक फंड है, ठीक है, एक ऐसा पूल ऑफ मनी है जहाँ पे ड-, जो ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जिनके पास नॉलेज नहीं होती या टाइम नहीं होता या पैसा नहीं होता, थोड़ा-थोड़ा पैसा होता है, तो वो लोग थोड़े-थोड़े पैसे को इधर लाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी होती है जो उनके पैसे को अलग-अलग जगह लगाती है और उसके बाद प्रॉफिट मिलता है या जो भी होता है। तो कुछ ऐसा होता है म्यूचुअल फंड जिसमें रिस्क थोड़ा सा कम होता है कंपैरेटिवली इक्विटी अगर हम देखें, मतलब शेयर्स को अगर देखें तो उससे रिस्क थोड़ा सा कम होता है। तो ऐसे जो छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स होते हैं वो अपना पैसा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं। सबसे पहली बात कि उसकी रेगुलेटरी बॉडी कौन है। देखो यार म्यूचुअल फंड इंडिया में एक इल-, इलीगल कहने वाली थी मैं, एक लीगल चीज़ है, ठीक है। तो लीगल चीज़ है तो उसके लिए कोई ना कोई रेगुलेटरी बॉडी होगी, तो उसकी रेगुलेटरी बॉडी भी क्या है, securities exchange board of India, SEBI. इसका फुल फॉर्म आप याद कर लेना, जो अभी भी मैंने Handwritten Notes बनाए हैं, क्योंकि होता क्या है ना, जब हमारे पेपर आए होते हैं तो हम खुद से ही ऐसा करते हैं कि पूरी बुक में से खोज खोज के ढूंढ ढूंढ के ना हम लोग वो लिखते हैं कि भाई एक पेपर पे लिख लेते हैं, उसको रट्टा मार लेंगे, क्योंकि 2-3 क्वेश्चन तो वो पूछ ही लेता है मतलब उससे रिलेटेड, या फिर आपको बड़े आंसर्स में उसके फुल फॉर्म लिखनी हो तो आपका आंसर थोड़ा सा और बड़ा हो जाता है, तो आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो मैंने उसमें ऐसे लिख दिया है, तो इसको याद कर लेना, securities exchange board of India, ठीक है। ये सारे म्यूचुअल फंड की रेगुलेटरी बॉडी है इंडिया में, और जितने भी म्यूचुअल फंड होते हैं सारे सेबी से रजिस्टर्ड होते हैं। अब हम यहाँ पे बात करेंगे, ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि व्हाट आर द बेनिफिट्स, आपको म्यूचुअल फंड में पैसे इन्वेस्ट करने से क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। तो बहुत ही सिंपल है ये सारा कुछ, ठीक है। देखो यार, एक छोटे-छोटे इन्वेस्टमेंट होते हैं, आपको कोई ये नहीं बोलता कि आप बहुत बड़ा अमाउंट इसमें इन्वेस्ट करो। आप मतलब 1-2 हज़ार जो छोटे-छोटे चीज़ें जो मतलब इन्वेस्ट जो बंदा कर रहा है उसके पास इतने पैसे होते ही हैं, ठीक है, तो वो बल्कि 100 रुपए की एस आई पी भी कर सकते हो आप, यहाँ, यहाँ से मतलब इतना छोटा अमाउंट भी आप उसमें जमा करा सकते हो, जिससे धीरे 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 करके आपकी एक सेविंग होती जाएगी। प्रोफेशनल फंड मैनेजमेंट क्या होता है, अब देखो यार हम जैसे जो लोग होते हैं, मतलब हमारे पास उतना एक्सपर्टीज नहीं होता, ठीक है ना, उतना एक्सपीरियंस नहीं होता, उतने रिसोर्सेज नहीं होते कि हम लोग ये सब देख पाएँ, समझ पाएँ कि अच्छा हमें अपने पैसे को कैसे लगाना चाहिए। बट अगर आप किसी एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी को अपना पैसा दोगे तो उनको एक्सपर्टीज है ना, उनको पता है कि किस फील्ड में पैसा लगाना है, कब कहाँ से पैसा निकालना है, कितना पैसा कहाँ लगाना सही रहेगा, तो उनको पता होता है। अगर हमें पता नहीं होता, हम अपने पैसे को अगर ऐसे ही मान लो किसी और को देखा हमने, वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उसके बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहे हैं, हमने भी लगा दिया, बट हमें उतना नॉलेज तो नहीं है ना, क्या मान लो हमारा पैसा डूब गया फिर क्या होगा। रिस्क को स्प्रेड करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कुछ लोग होते हैं भाई जो उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपना इक्विटी में लगा रखा है, ठीक है, बट उनको एक रिस्क को स्प्रेड करना है कि भाई अगर इक्विटी में most of the time risk हो जाता है, ठीक है, ऐसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं कि उसमें सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट होता रहेगा, वो ज़्यादा रिस्क होता है उसके अंदर। तो अगर एक जगह आपने ऐसा पैसा इन्वेस्ट कर रखा है तो आपको दूसरी जगह अपने पैसे को, कुछ पैसे को ऐसी जगह भी लगाना चाहिए जहाँ पे रिस्क थोड़ा सा कम हो। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि रिस्क होता नहीं है, रिस्क ऑफ कोर्स होता है, बट अपनी जो पोर्टफोलियो है उसको आपको डाइवर्सिफाई करके रखना है कि एक ऐसा टाइम ना आ जाए जब हर तरफ से रिस्क हो जाए और आपका सारा पैसा डूब जाए। क्योंकि यार इन्वेस्टमेंट कोई बंदा कर रहा है इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि उसे पैसा, उसके पास पैसा ऐसे ही आ रहा है, उसके पास भी पैसा मेहनत से आ रहा है। दूसरी बात ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा होती है, आपको हर एक दिन मतलब इवन रिपोर्ट्स मिलती रहती हैं कि आपके पोर्टफोलियो के संग क्या हो रहा है, क्या आपकी स्कीम चल रही है, और आप सारी चीज़ें पता कर सकते हो, देख सकते हो। ऐसा कुछ भी नहीं होता जो छुपा हुआ होता है। जितने भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपके लिए जाननी ज़रूरी हैं वो सब आपको पता होती हैं। और बीच-बीच में देखो जो भी मैं हाईलाइट कर रही हूँ ना तो उसको तुम भी अपनी बुक में हाईलाइट कर लेना, तो ये अच्छा रहेगा तुम्हारे लिए, ठीक है। उसके बाद एक large amount of mutual fund, मतलब आपको चॉइसेस बहुत ज़्यादा मिल जाती हैं कि अब बहुत सारी, बहुत सारे अलग-अलग म्यूचुअल फंड्स हैं जिसमें आप अपना पैसा जमा करा सकते हो। आप एक बार में जमा करा सकते हो, आप सौ सौ रुपये की, हज़ार, पाँच सौ, जितनी भी आपकी कैपेबिलिटी है उसके हिसाब से आप एस आई पी कर सकते हो। एस आई पी मतलब सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, मतलब आप हर महीने कुछ पैसे उसमें डालो तो क्या होगा, कुछ समय बाद आपकी एक प्रॉपर मतलब बहुत ही बड़ा अमाउंट आपको मिल सकता है, क्योंकि छोटे-छोटे अमाउंट हम लोग बर्बाद करते रहते हैं तो उसको सेव करने से ये चीज़ होती है। और रेगुलेशन क्या है, उसमें कोई फ्रॉड वगैरह नहीं है। देखो सेबी से रजिस्टर्ड होता है म्यूचुअल फंड, तो उसका रेगुलेशन भी बहुत अच्छे से होता है। तो सिंपल बात है, अगर आपसे कोई पूछेगा कि भाई आपको बेनिफिट्स बताने हैं म्यूचुअल फंड के, तो स्मॉल इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, प्रोफेशनल फंड मैनेजमेंट होता है, रिस्क स्प्रेड हो जाता है, ट्रांसपेरेंसी होती है, चॉइसेस बहुत ज़्यादा हैं, रेगुलेटेड बाय सेबी है, तो इससे अच्छी बात क्या ही हो सकती है। अब दूसरा पॉइंट है हमारा NAV, N A V, net asset value. तो इसका भी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए कि एन ए वी होता क्या है। देखो एसेट क्या होता है, कोई भी संपत्ति जिसको हम लोग लॉन्ग टर्म के लिए खरीदते हैं, नेट एसेट वैल्यू, उसका एसेट का नेट वैल्यू कितना है, लाइबिलिटी हटा के अगर हम देखें तो उसका वैल्यू कितना है। तो ये इसका एक फॉर्मूला होता है जो बेसिकली यहाँ पे दे रखे हैं, इसे देख सकते हैं। देखो नेट वैल्यू ऑफ एसेट्स की कितनी, कितने पैसे के आपका एसेट्स है वो आपने रख लिख दिया। उसके बाद जितने आपने यूनिट्स खरीदे हैं या फिर आपके पास हैं उससे आपको डिवाइड कर देना है, तो आपको अपने एक जो म्यूचुअल फंड का वैल्यू है वो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे क्या है कि जो एनएवी होता है म्यूचुअल फंड का वो न्यूज़पेपर में पब्लिश होता है, ठीक है। तो ये न्यूज़पेपर वाले बताते हैं कि किस म्यूचुअल फंड की नेट एसेट वैल्यू ज़्यादा है, ओके। उसके बाद ओपन एंडेड स्कीम और क्लोज एंडेड स्कीम, तो मुझे पता नहीं तुम लोगों ने पढ़ा होगा कि नहीं, बट मैं फिर भी समझा देती हूँ। ओपन एंडेड स्कीम होती है वो स्कीम जो बेसिकली पूरे साल खुले रहती है, ठीक है, आप उसमें कभी भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। क्लोज एंडेड स्कीम ऐसी होती है जो एक पर्टिकुलर टाइम ईयर में या मंथली, मान लो फॉर एग्जांपल कि वो दिसंबर में खुली है, तो बंदे जो हैं जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो सिर्फ दिसंबर में ही उसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि साल में कभी भी आओगे कभी भी जाओगे। ओपन एंडेड स्कीम होती है कि कभी भी पैसा जमा करा दो, कभी भी निकाल दो, no problem. Close ended scheme ऐसी नहीं होती है, वहाँ पे क्या होता है पर्टिकुलर टाइम होता है, वहीं पे पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो। तो जो एनएवी होती है ओपन एंडेड स्कीम की, वो डेली बेसिस पे डालनी होती है, ठीक है। एनएवी बतानी पड़ती है किसको, जो फंड का जो मैनेजर है उसे बताना पड़ेगा ना कि भाई इस, इस म्यूचुअल फंड की वैल्यू कितनी है, तो उसको डेली बेसिस पे बताना पड़ेगा। और वहीं पे अगर हम बात करें क्लोज एंड स्कीम की, तो उसका जो एनएवी होती है, जो नेट, नेट एसेट वैल्यू होती है, वो वीकली बेसिस पे आ जाती है। अब हम बात करेंगे कि क्या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने की कुछ रिस्क होते हैं। देखो अभी हम लोगों ने, देखो ये भी ना इमीडिएट बता रहा है, पहले उसने हमें बेनिफिट बताए हैं, अब हमें रिस्क बता रहा है कि भाई रिस्क तो नहीं होते यार। देखो सिंपली बहुत ही सिंपल चीज़ है, म्यूचुअल फंड हो या फिर कोई भी स्कीम हो, और अगर कोई स्कीम ये बता रही है कि हम, हम आपको श्योर रिटर्न्स दे रहे हैं, गारंटीड रिटर्न्स हैं, तो ये फ्रॉड है। स्टॉक मार्केट्स में ऐसा एज सच गारंटीड जैसे तो कुछ भी नहीं होता, ठीक है। वो फंड जो कंपनी आपने इन्वेस्ट किया है जिसमें पैसा, वो कल रहेगी रहेगी नहीं रहेगी, ये तो उसके <laughs> मालिक को भी नहीं पता, तो वो आपको गारंटी नहीं दे सकता कि आपको श्योर रिटर्न्स मिलेगा। And if anybody is saying this to you कि आपको श्योर रिटर्न्स मिलेगा, दिस इज टोटल फ्रॉड, ऐसा नहीं होता, ठीक है। जितने भी रिटर्न्स होते हैं वो जो कंपनी है, जो इंडस्ट्री है जिसमें आपने पैसा लगाया उसकी परफॉर्मेंस पर बेस्ड है। मान लो जैसे कि हमारा जब कोविड टाइम्स था उसमें फार्मा, फार्मा जो इंडस्ट्री थी वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही थी, क्योंकि वैक्सीन्स बनाने थे, बहुत सारी दवाइयों की ज़रूरत पड़ रही थी, बहुत ही मतलब ये मेडिकल के फील्ड में बहुत कुछ उस समय रिसर्चेस वगैरह हो रहे थे। तो आप लोगों ने भी हो सकता है किसी ने सुना हो, नहीं सुना तो मैं सुना देती हूँ कि बहुत सारे लोग जो थे वो इस इंडस्ट्री में पैसे इन्वेस्ट कर रहे थे क्योंकि इसमें रिसर्च होनी थी, पैसे की ज़रूरत थी, इंडस्ट्री को पैसे की ज़रूरत थी, और उसके बाद जब वैक्सीन बन रही थी या फिर जो चीज़ें हो रही थी, इससे उस इन्वेस्टर्स को रिटर्न भी मिल रहा था, ठीक है। तो वो जो इंडस्ट्री है, जो आप कंपनी है, वो ग्रो कर रही है या नहीं कर रही है, इस पर डिपेंड करता है कि आपने जो म्यूचुअल फंड में पैसे लगाए हैं वो प्रॉफिट आपको देंगे या नहीं देंगे। All these investment involve an element of risk. Element of risk हर चीज़ में होता ही होता है। और अगर मान लो कोई सडन डाउनटर्न हो जाए किसी इंडस्ट्री में, जैसे मान लो कि एकदम से जैसे ऑनलाइन इंडस्ट्री, ऑनलाइन जो एजुकेशन का जो फील्ड था वो कोविड टाइम्स में बहुत फैल रहा था। आई एम नॉट सेइंग कि अब नहीं फैल रहा, फैल रहा है, but I, I personally don't consider it as much as वो उस टाइम पर था, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा क्रेज था लोगों को कि ऑनलाइन एजुकेशन। और उस टाइम तुम देखना न्यूज़पेपर में भी बहुत रिपोर्ट्स आई थी, लाइक लिटरली बहुत ज़्यादा पैसा कमाया था ऑनलाइन टीचर्स ने, या फिर ऑनलाइन जो इतने बड़े-बड़े जो, अ, प्लेटफॉर्म्स हैं जो सबको पता होंगे, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया था। बट एकदम से जब लॉकडाउन हट गया फॉर्चुनेटली हट गया, भगवान का शुक्र है हट गया। तो वो हट गया तो उसके बाद उतना ज़्यादा नहीं देखा जा रहा, लाइक अभी भी देखा जा रहा है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं देखा जा रहा, बट उतना लोगों को क्रेज नहीं है अभी भी। देर आर वेरी मतलब मेनी पीपल जो मानते हैं कि ऑफलाइन कोचिंग्स एंड ऑफलाइन जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं they are far better than those online teachers. मतलब कि मैं मतलब मैं अग्री नहीं करती इस बात से हर टाइम, ज़रूरी नहीं है, बट ऐसा मानते हैं लोग, ठीक है। और अगर कोई सडन डाउनटर्न आ जाए इंडस्ट्री में, कोई गवर्नमेंट कोई नया रेगुलेशन लेके आ जाए जिससे पूरी इंडस्ट्री उथल-पुथल हो जाए, तो हो सकता है कि आपके पैसे पर बहुत ज़्यादा मतलब अफेक्ट पड़ेगा उससे। अब यहाँ पे हमको ना कुछ ये तो हमें वैसे बता दिया, अब कुछ रिस्क भी होते हैं, कुछ टाइप्स ऑफ रिस्क हैं जो होते हैं म्यूचुअल फंड में, तो ये भी आपके लिए जानना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो एक तो देखो मार्केट रिस्क होता है। मार्केट रिस्क से आपको समझ में आ रहा है कि मार्केट में होने वाला, मार्केट में कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से रिस्क हो गया। मान लो कि कोई ओवरऑल पूरी जो इकोनॉमिक पूरी इकोनॉमी है या फिर कोई कंपनी है, उसके अंदर कुछ तो ऐसा हो गया कि भाई पूरा मार्केट उथल-पुथल हो गया, जो पूरी इंडस्ट्री है इसके अंदर कुछ हो गया, तो उससे क्या होगा कि आपका जो पोर्टफोलियो है वो सारा डगमगा जाएगा, सारा हिल जाएगा, पूरे फंड का जो परफॉर्मेंस है, पूरा म्यूचुअल फंड जो है वो हिल जाएगा। मान लो ऐसे ना बैंक्स के होते हैं, H D F C, I C I C I, Axis bank, इन सबसे रिलेटेड म्यूचुअल फंड्स होते हैं। मान लो बैंक एक दिन में कंगाल हो गया, तो उसका जो म्यूचुअल फंड है उस पर भी तो इम्पैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा ना उसका, तो वो बात है। नॉन मार्केट रिस्क क्या होता है? अब मार्केट में ऐसा कुछ नहीं हुआ जिसकी वजह से अ, कुछ खराब हो गया। एक किसी भी कंपनी के बारे में या फिर किसी इंडिविजुअल के बारे में कोई बैड न्यूज़ फैल रही है। अब मान लो इसे एग्जांपल हम ले सकते हैं इसका कि अ, अगर जैसे कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी हो, उसके बारे में कोई बहुत ही गलत खबर आए और वो रियल हो, मतलब सबको पता, ऐसे तो फेक न्यूज़ बहुत फैलती रहती है, बट अगर वो पता चल जाए कि भाई ये सेलिब्रिटी ऐसा है असलियत में, तो उसके जो फॉलोअर्स हैं वो डेफिनेटली उसको छोड़ के जाएँगे ही ना। तो बिल्कुल वही वाली सिचुएशन हो गई कि बैड न्यूज़ किसी इंडिविजुअल के बारे में, किसी इंडिविजुअल कंपनी के बारे में जब फैलती है तो उससे उसका स्टॉक प्राइसेस बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। अब जैसे कोई कंपनी है, वो अपने लोगों के संग, अपने कस्टमर्स के साथ फ्रॉड कर रही है और आपको पता चला कि आपने ऐसी कंपनी में पैसा लगा रखा है, डेफिनेटली आपका आप आप तो बर्बाद हो गई होगे फिर फिर मैं नहीं कुछ कर सकती उसमें। <laughs> ये सिचुएशन से बचने के लिए आपको क्या करना है, डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो रखना है। डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो का क्या मतलब है, आई होप ये सबको पता होगा। बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे बॉन्ड में पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, इक्विटी में कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में कर सकते हैं, एफडीज में पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, अलग-अलग जगह पैसे इन्वेस्ट करना है। इंटरेस्ट रेट रिस्क क्या होता है? अब इंटरेस्ट रेट रिस्क, इन इन सब के नाम में ही हमको समझ में आ रहा है कि इंटरेस्ट रेट में कुछ तो ऐसा हुआ है जिसकी वजह से रिस्क बढ़ गया। अब यहाँ पे अगर हम बात करें ना बॉन्ड्स की, तो बॉन्ड और इंटरेस्ट रेट में ना उल्टा-उल्टा चलता है। जैसे कि अगर बॉन्ड के प्राइसेस कम होंगे तो उस पर इंटरेस्ट रेट जो होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है। और अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ जाता है तो बॉन्ड के प्राइसेस जो होते हैं वो कम हो जाते हैं। तो ये एक सिचुएशन है, अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो बॉन्ड के प्राइसेस कम हो जाएंगे, अगर इंटरेस्ट रेट कम हो गया तो बॉन्ड के प्राइसेस बढ़ जाएंगे। तो ये सारी सिचुएशन है। क्रेडिट रिस्क क्या होता है? अब देखो बॉन्ड्स जो होती है ना वो डेट ऑब्लिगेशन होती है। ये सब हम लोगों ने फर्स्ट, ये फर्स्ट सेमेस्टर कहने वाली थी, एस ए वन में हम लोगों ने, हाँ फर्स्ट सेमेस्टर ही समझ लो उसको, तुम्हारा एस ए वन समझ लो, ठीक है। तो उसमें क्या तुमने बॉन्ड्स पढ़ लिया कि भाई डेट ऑब्लिगेशन होती है, जो कस्टमर, जो बंदे होते हैं, बंदे हमारे जैसे बंदे, ये क्या कर रही हूँ मैं, वो कंपनीज को, गवर्नमेंट को पैसा देते हैं कि भाई आपको भी ज़रूरत है, ये लो हमारा पैसा, हमने आपको उधार दिया है, ठीक है, और आप इसके बदले हमें after, on a certain date of maturity जो भी है उस पर आप हमें हमारा प्रिंसिपल अमाउंट वापस करोगे विद द, uh, जितना भी पॉसिबल इंटरेस्ट होगा उस पर आपको हमें वो देना है। तो एक डेट ऑब्लिगेशन होती है कि भाई आपको कर्जा चुकाना है। अगर किसी कंपनी को पैसा दिया, ठीक है, एक, एक फंड मैनेजमेंट था, मतलब एक कंपनी थी, उसने किसी कंपनी को पैसा दिया और उसने after a certain point of time at the maturity date पैसा वापस नहीं किया, तो जितना भी मार्केट है सब में उथल पुथल मच जाएगी। तो this could be a possible, uh, risk in the mutual fund as well, उसमें भी हो सकता है, ऐसी नहीं है कि उसमें रिस्क नहीं होगा, ठीक है। तो देखो जब हम लोग बात करेंगे कि अलग-अलग टाइप के म्यूचुअल फंड होते हैं, तो सबसे पहला होता है on the basis of objective, कि आपने ऑब्जेक्टिव के बेसिस पे पैसा लगाया है कि भाई आपका कुछ ना कुछ पर्पस है ना पैसा लगाने का। देखो जब इक्विटी फंड्स की बात करेंगे, ग्रोथ फंड्स भी बोलते हैं उसको। अब कोई अगर इक्विटी की जगह ग्रोथ फंड्स लिख देगा तो ये वो मत हो जाना कि ये क्या हो गया। इक्विटी फंड्स और ग्रोथ फंड्स अगर हम देखें तो उसमें क्या होता है, बंदा जो इक्विटी में पैसा लगाए, ठीक है, किसी कंपनी के शेयर्स में पैसा लगाए, तो हम उसको बोलते हैं इक्विटी शेयर्स में पैसा लगाया है। और उनका जो प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है कैपिटल अप्रिसिएशन। भाई वो बंदा ये चाहता है कि मेरा पैसा बढ़े बढ़े बढ़े, ठीक है, उसको अपने कैपिटल को बढ़ाना है, मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगा सकता है और उसको ये चाहिए कि भाई मेरे पैसे मतलब मुझे प्रॉफिट हो, ये उसका एक मोटो है। इसके अंदर बहुत सारे फंड्स होते हैं, डाइवर्सिफाइड फंड्स होते हैं, सेक्टर स्पेसिफिक फंड्स होते हैं और इंडेक्स बेस्ड फंड होता है। जो डाइवर्सिफाइड फंड्स हैं वो बेसिकली क्या है, वो अलग-अलग सेक्टर्स में लगाए जाते हैं। जो फंड्स होते हैं वो अलग-अलग अक्रॉस है ना, अलग-अलग सेक्टर्स में लगाए जाते हैं कि आपने एक मान लो ऑटोमोबाइल सेक्टर में लगा दिया, एक ब्यूटी इंडस्ट्रीज में कुछ लगा दिया, एक मान लो आपने एजुकेशन में लगा दिया, एक आपने फार्मा में लगा दिया, IT में लगा दिया, कुछ इस तरीके की चीज़ें होती है ना। तो आपने अलग-अलग सेक्टर्स चूज किए हैं। जो सेक्टर फंड्स होते हैं उसमें क्या होता है कि प्राइमरीली आप एक पर्टिकुलर बिजनेस सेक्टर में इन्वेस्ट करते हो, जैसे कि आपने फार्मा में लगा दिया, पूरा पैसा उसमें लगा दिया, एजुकेशन में लगा दिया, IT में लगा दिया। तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं कि आपने एक पर्टिकुलर एक सेक्टर में पैसा लगाया। इंडेक्स फंड्स क्या होते हैं, इंडेक्स फंड में हम लोग इंडेक्स पे पैसा लगाते हैं। अब एनएसई का इंडेक्स क्या है और बीएसई का इंडेक्स क्या है, या आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है, ये आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। और जो नोट्स मैंने एस ए टू के HANDWRITTEN NOTES बनाए हैं उसमें भी मैंने ये बताया, और उसका लिंक आपको अगर आपको वो चाहिए तो वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार चेक कर लेना उसको भी। तुम सबको पता है कि जो बीएसई का जो इंडेक्स होता है, जो एनएसई का जो इंडेक्स होता है, उसमें कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स होते हैं, ठीक है। तो जब इंडेक्स फंड्स की बात की जाएगी तो हमारे कहने का मतलब है कि जितनी कंपनीज उस बीएसई के इंडेक्स में दिख रही हैं, उस एनएसई के इंडेक्स में दिख रही हैं, उन कंपनीज में हम लोगों ने पैसा लगाया है, ठीक है, बात समझ आई। उसके बाद है हमारे पास tax saving funds. Tax saving funds basically क्या है, ये उन इन्वेस्टर्स के लिए है जो बहुत सारे पैसा कमाते हैं पर उनको टैक्स देने का मन नहीं होता, ठीक है। तो वो ऐसे फंड्स में पैसा लगा देते हैं जो उनको इनकम टैक्स एक्ट से बचा लेगा और उनको, अ, अपना जो पैसा है उसमें मतलब कुछ भी इनकम टैक्स आपको नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि उसमें भी उन लोगों ने बोला होता है कि अगर आपने इन इन चीज़ों में इन्वेस्ट कर रखा है तो हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे, ओके। उसके बाद आते हैं debt income funds. Debt income funds क्या होते हैं? डेट इनकम फंड्स, डेट क्या होता है इसके बारे में भी थोड़ी देर पहले भी बात करी और एस सेवन में भी बात करी है, उधारी वही। तो इसमें आप कहाँ पैसे इन्वेस्ट करते हो? आप बॉन्ड्स में पैसे इन्वेस्ट करते हो, डिबेंचर में। बॉन्ड और डिबेंचर में अंतर क्या होता है ये मुझे कमेंट में बताना, और अगर नहीं पता तो बता देना, मैं अगले वीडियो में समझा दूंगी। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, कमर्शियल पेपर और अदर जो मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ठीक है, उन सब जगहों में वहाँ डेट बेसिकली क्या है कि आपने एक बार पैसा दे दिया, उसके बाद एक सर्टेन डेट के बाद, एक मैच्योरिटी डेट पर सरकार या कंपनी जिसको भी आपने पैसा दिया है वो आपको आपका पैसा वापस करेगी। और यहाँ पे जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो medium to long term invest करते हैं और बेसिकली उनको यही है कि हम रिस्क से बच जाएं और हमारा कैपिटल का प्रिजर्वेशन हो जाए। यहाँ पे देखो दो टर्म्स हैं, एक कैपिटल एप्रिसिएशन है, वो बंदा चाहता है कुछ भी करूं मेरा पैसा बढ़ जाए। ये क्या चाहते हैं, these seek capital preservation, हमारा पैसा बच जाए। उनको ये नहीं है कि मेरा, देखो अगर किसी को बहुत ज़्यादा पैसा बढ़ाना होगा ना तो वो डेफिनेटली बॉन्ड्स वगैरह नहीं खरीदेगा, मतलब एक अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करने के लिए खरीद सकता है। बट अगर किसको ये चाहिए कि भाई मेरे को प्रॉफिट ही प्रॉफिट, प्रॉफिट ही प्रॉफिट, तो वो कभी भी ऐसे जगह पे बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि उसको पता है कि इससे कोई बहुत ज़्यादा रिटर्न आने वाला है नहीं, ठीक है। और ये रेगुलर इनकम हो जाती है इन्वेस्टर के लिए, क्योंकि वो लोग टाइम टाइम पैसा देते रहते हैं, तो एक रेगुलर इनकम हो जाती है। तो देखो नेक्स्ट है हमारे पास लिक्विड फंड्स और money market funds. Liquid funds क्या होते हैं, इनकी इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी होती है कि आप इसमें एक दिन के लिए भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि भाई एक दिन मेरे को किसी पैसे को कहीं छुपाना है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर दो और अगले दिन निकाल लो, ठीक है, नोबडी नोज, किसी को पता भी नहीं चलेगा और कर लोगे, ठीक है, कर लोगे आराम से। तो ईजी लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं। ये basically alternative for saving and short term fixed deposit accounts की तरह आप देख सकते हो इसको, विद कंपैरेटिवली हायर रिटर्न्स आपको मिलेंगे। एक सेविंग भी हो जाएगी और आपको बैंक से थोड़े ज़्यादा रिटर्न यहाँ पर मिल जाएंगे। आइडियल किसके लिए है, जैसे कि यहाँ पे कॉर्पोरेट्स है, क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यू-, जो कॉर्पोरेट्स होते हैं ना उनको पैसा जमा कराना पड़ता है, तो भाई एक दिन उन्होंने पैसा बचा के रख लिया, मतलब पूरा उसमें जमा करा लिया, ज़रूरी नहीं है कि एक दिन के लिए कराओ, थोड़े मतलब थोड़े से एक दिन से ज़्यादा भी हो सकता है।
बट इसकी लिक्विडिटी ज़्यादा होती है कि आप जब चाहो तो अपना पैसा आसानी से निकाल सकते हो, क्योंकि कॉर्पोरेट्स को कभी भी पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को जो आए दिन पैसा जमा करते रहते हैं, मतलब इन्वेस्ट करते रहते हैं, तो उनको ज़रूरत पड़ सकती है। बिजनेस हाउसेस जो होते हैं बड़े-बड़े, उनको आए दिन पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, जब उनके पास पैसा है, थोड़े से शॉर्ट पीरियड के लिए पैसे को इन्वेस्ट कर दिया ताकि थोड़ा बहुत रिटर्न भी मिल जाए और पैसा जो है वो सेव भी रहे। नेक्स्ट आएंगे गिल्ट फंड्स पे। जो गिल्ट फंड्स होते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, ये फंड का जो पैसा होता है ये होता है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट, और क्योंकि वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, सेंट्रल की हो चाहे स्टेट की हो, तो आपको एक सिक्योर्ड रिटर्न मिलेगा। आपको बताएंगे कि भाई इतना रिटर्न तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और ये लोग सेफ्टी को इंश्योर करते हैं कि आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसको हम सेव रखेंगे ही रखेंगे। और फिर medium to long term investors जो होते हैं, जिनको रिस्क से बचना होता है, वो अपने पैसे को गिल्ट फंड्स में जमा करा देते हैं, ठीक है। एक दूसरा आएगा बैलेंस फंड्स। तो आपने कुछ पैसे को आपने इक्विटी शेयर्स में, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्क होता है जिसमें, वहाँ जमा कराया, और दूसरे को फिक्स्ड इनकम बेयरिंग इंस्ट्रूमेंट में, जहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको रिस्क नहीं होगा, आप, आपको एक स्टेडी रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा। और वहीं पे अगर इक्विटी शेयर्स की बात करें तो उसकी वोलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा है कि आपको मतलब ज़्यादा चांसेस तो रिस्क के ही होते हैं, पर यही है कि रिटर्न जब मिलता है तो बहुत ज़्यादा मिलता है। तो आपने बैलेंस करा है कि इक्विटी में पैसा लगाया है और अपने फिक्स्ड इनकम बेयरिंग इंस्ट्रूमेंट में, मतलब डेट सिक्योरिटीज में भी अपना पैसा लगाया है, जिससे कि क्या होता है, इससे आपका रिस्क बहुत कम हो जाता है, सिंपली स्टडी रिटर्न आपको मिलेगा। उसके बाद देखो अब हम लोग बात करेंगे on the basis of flexibility. ये मैंने आपको पहले समझा दिया था, मुझे नहीं पता था इसमें पीछे है। तो ओपन एंडेड फंड्स मैंने बताया था आपको, जहां पे एक फिक्स्ड डेट ऑफ रिडेम्पशन कुछ नहीं होता, ऐसा नहीं है कि आपको इस दिन आना है जमा कराना है, इस दिन आना है पैसा निकालना है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप कभी भी पैसा इन्वेस्ट करो, कभी भी निकालो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इन्वेस्टर के पर्सपेक्टिव से देखा जाए इस चीज़ को, तो ये बहुत ही लिक्विड, इसकी लिक्विडिटी ज़्यादा देखी जाती है कि आप जब भी आपको पैसे निकालना है तो निकालो, लगाना है लगाओ। और मैं भी ऐसे ही प्रेफर करती हूँ, जब मैं म्यूचुअल फंड में पैसे इन्वेस्ट करती हूँ तो मैं भी कुछ ऐसे ही करती हूँ, क्योंकि मैं रुक नहीं पाती, तो फिर मैं ऐसी ही स्कीम्स में मतलब पैसा इन्वेस्ट करती हूँ अपना। क्लोज एंडेड फंड्स वही बेसिकली आपको ऐसा, ऐसा एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि भाई यहाँ पे अभी आईपीओ चल रहा है तो अभी आप इसमें पैसा लगा दो, अदरवाइज ऐसा नहीं होगा कि आपके, आप कभी भी आओगे पैसा लगाओगे, कभी भी आओगे तो निकालोगे। इसकी एक फिक्स्ड डेट ऑफ रिडेम्पशन होती है, आप एक पर्टिकुलर पॉइंट पर ही पैसा निकाल सकते हो या फिर लगा सकते हो। ये ओपन होते हैं, मतलब साल में एक बार या फिर जो भी उसका पीरियड है उसमें एक बार सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन होगा, उसके बाद एक फिक्स डेट पर उसका रिडेम्पशन होगा, ठीक है। इसका डेफिनेशन अगर आपको चाहिए तो मेरे ख्याल से हम यहाँ से अंडरलाइन कर सकते हैं इसको, एक minute. These funds are open for सब्सक्रिप्शन ओनली वंस, ये यहाँ तक, ठीक है, ये वाला आ, आपके लिए अच्छा रहेगा। What are the different investment plans that mutual funds offer. अब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स होते हैं जो म्यूचुअल फंड हमें देता है कि भाई आप इस तरीके से अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हो। तो उसको हम लोग पढ़ेंगे growth plan and dividend plan, और उसके बाद आएगा हमारे पास dividend reinvestment plan. Growth plan क्या होता है? ये एक ऐसा प्लान है जहाँ पे आपके जो रिटर्न्स होते हैं ना, wherein the returns from investments are reinvested and very few income distributions होते हैं। जो भाई ग्रोथ प्लान का मतलब ही यही है ना कि आपको ग्रोथ करनी है, आपको अपने पैसे को बढ़ाना है, तो आपको जो रिटर्न मिलेगा, मान लो मैंने दस रुपये इन्वेस्ट किए, मुझे उसमें तीन रुपये मिले, अब वो तेरह रुपये हो गए, तो वो तेरह रुपये दोबारा से उसमें इन्वेस्ट हो जाएंगे। कुछ इस तरीके का है। यहाँ पे क्या होता है कि जो इन्वेस्टर होता है thus only realizes capital appreciation on the investment, वो पूरे इन्वेस्टमेंट पे capital realization, capital appreciation realise करता है कि भाई कितना ज़्यादा पैसा हमारा बढ़ गया। और अगर वही बात करें डिविडेंड प्लान पे, तो इनकम जो होती है इसमें टाइम टू टाइम लोगों को मिलती रहती है। डिविडेंड का भी मतलब यही होता है कि जैसे हमें अगर हमने बैंक में कोई एफडी कराई है तो उसके लिए हमें इंटरेस्ट मिलेगा, बट अगर हम स्टॉक मार्केट में अगर पैसा इन्वेस्ट करते हैं, इक्विटीज खरीदते हैं, तो उसमें जो इंटरेस्ट होता है बेसिकली सिंपल है, उसको हम लोग डिविडेंड बोलते हैं, ठीक है। उसके अलग अलग चीज़ें भी होती हैं, बट सिंपल ले मैन की भाषा में सिर्फ इतना ही समझ लो, ठीक है। तो जो डिविडेंड प्लान होता है उसमें क्या होता है, जब आपको जो इनकम मिलती, जो आपकी इनकम बनती है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहती है, तो एक रेगुलर इनकम के जैसे हो जाती है इन्वेस्टर के लिए चीज़ कि भाई एक रेगुलर इनकम हो गई हमारी। यहाँ पे अगर हम बात करें डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान की, तो ये भी कुछ इस तरीके का होता है कि जो डिविडेंड होता है इसको री इन्वेस्ट कर देते हैं, है ना। जो डिविडेंड डिक्लेयर करती है कंपनी उसको री इन्वेस्टमेंट कर देते हैं उसी स्कीम में इन्वेस्टर के बिहाफ पे। इससे क्या होता है कि आपके जो यूनिट्स होते हैं वो बढ़ते रहते हैं। अब मान लो कि मैंने कहीं पे पचास रुपए लगाए थे, ठीक है, मैंने पांच शेयर खरीदे पचास रुपए के, इस पे मुझे प्रॉफिट हुआ दस रुपए का, दस रुपए का डिविडेंड मिला, तो ये कितने रुपए हो गए, अब ये साठ रुपए हो गए। तो अब मेरे को ये लोग दस रुपए मुझे देने के बजाय ये जो दस रुपए थे ये ना इसमें ऐड करके अब इसे साठ रुपए करके इन्वेस्ट कर देंगे। और जो यूनिट अब तक मेरे पास पांच थे ना, क्योंकि एक दस रुपए का एक शेयर था मान के चलो, तो अब तक मेरे पास पांच शेयर थे, बट अब क्योंकि ये साठ रुपए हो गए तो अब मेरे पास कितने शेयर हैं, अब मेरे पास छह शेयर हैं। तो इससे मेरा जो नंबर है होल्डिंग का वो भी बढ़ता रहता है, ठीक है। एक ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे आगे ये लोग बात क्या कर रहे हैं उसको देखते हैं कि कौन-कौन से राइट्स होते हैं म्यूचुअल फंड होल्डर के इंडिया में, कि भाई इंडिया में अगर किसी ने म्यूचुअल फंड होल्ड किया हुआ है तो उसको क्या-क्या राइट्स मिलेंगे। तो इसमें हम लोग चार पांच चीज़ों की बात कर लेते हैं। अगर आपको पूछा जाएगा तो आराम से लिख दोगे। देखो यूनिट सर्टिफिकेट मिलता है आपको, या फिर स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स कह सकते हो, जहाँ पे वो बेसिकली बताएंगे कि भाई आपके पास कितने, आपके कितने शेयर्स हैं, आपके पास कितने यूनिट्स हैं, आपको कितना प्रॉफिट हो रहा है, ये सारी चीज़ें उसके अंदर आएंगी। आपको इन्फॉर्मेशन रिसीव होगी अपने इन्वेस्टमेंट पॉलिसी से रिलेटेड कि भाई आपकी जो इन्वेस्टमेंट पॉलिसी है वो क्या है, उसके ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, ये सब चीज़ें आपको पता चलेंगी। अगर जो जो भी म्यूचुअल फंड होता है उसका अगर डिविडेंड डिक्लेयर किया गया है तो उसके तीस दिन के अंदर अंदर आपको डिविडेंड आपको मिल जाएगा। रिसीव द रिडेम्पशन और repurchase proceed within ten days. अगर मान लो रिडेम आपने रिडीम किया है अपने म्यूचुअल फंड को, मतलब आपने अपना पैसा वापस निकाला है, तो दस दिन के अंदर अंदर आपको आपको आपका जो पैसा है वो मिल जाएगा। और अगर आप रीपर्चेज करना चाहते हो तो वो भी आपको हो जाएगा कि आप रीपर्चेज भी कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ एक आपको मिल गई। उसके बाद सेबी का प्रोटेक्शन तो आपको ऑफकोर्स मिलता ही मिलता है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम हुई है, आपको कोई भी इशू आ रहा है, तो आप सेबी के पास जा सकते हो, उससे अपने प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हो, जो भी आपका प्रॉब्लम है। और यहाँ पे बस यही चीज़ें हैं जिसको हमें जानना है। इसके बाद इसको पढ़ लेते हैं। Seventy five percent of the unit holders with prior approval of SEBI can terminate the AMC of the fund. अगर अगर मतलब अगर ऐसा लगता है लोगों को कि ये जो एसेट मैनेजमेंट कंपनी है ये हमारे फंड को अच्छे से मैनेज नहीं कर रही, अगर 75 परसेंट यूनिट होल्डर्स को ऐसा लगता है तो सेबी का प्रायर अप्रूवल लेके, मतलब सेबी से पहले परमिशन लेके उस एएमसी को भी टर्मिनेट कर सकते हैं। मतलब अगर किसी आपको लगता है कि ये जो ये जो कंपनी है हमारे पैसे को अच्छे से मैनेज नहीं कर रही है, तो आप ये चीज़ भी कर सकते हो। मतलब म्यूचुअल फंड होल्डर के पास ये भी राइट होता है। उसके बाद what is a fund offer document. Fund offer document क्या होता है, इसको हम लोग एक बार देखेंगे। अब फंड ऑफर डॉक्यूमेंट क्या है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। ये उसकी तरह ही है जो हमारे पास वो था पोर्टफोलियो होता था, जिसके बारे में उसमें जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी आपको सब मिल जाएगी। और क्या क्या इन्फॉर्मेशन होगी इसमें ये इधर देख लेते हैं। इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव, आपने इन्वेस्टमेंट क्यों किया है, कैसे किया है, क्या मिलेगा, फलाना ढमकाना, ठीक है। रिस्क फैक्टर्स और स्पेशल कंसिडरेशन जो भी हो सकती हैं, मतलब क्या, क्या रिस्क हो सकता है, एक्सपेंसेस कितने आए हैं, कॉन्स्टिट्यूशन क्या है फंड का, मतलब फंड क्या है, कैसा है, क्यों है, कब बना, जो भी है उसके बारे में information. Guidelines on how to invest, अगर आपको फ्यूचर में कहीं इन्वेस्ट करना है, इसमें इन्वेस्ट करना है तो आपको गाइडलाइंस मिलेगी। एक ऑर्गेनाइजेशन एंड कैपिटल स्ट्रक्चर होगा कि भाई ऑर्गेनाइजेशन इसका इस तरीके से और कैपिटल आपका कहाँ कहाँ पे लगाया जा रहा है। जब हम म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, अगर तुम में से किसी ने किया है तो ना वो आपको बताते हैं कि आप आपका इतना पैसा इक्विटीज में इन्वेस्टेड है, इतना पैसा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टेड है, ऐसे करके बताते हैं वो लोग। Tax provision related to transaction, जितना भी टैक्स का रिलेटेड मसला है वो सब पता चलेगा। फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन आपको पता चलेगी। What is active fund management? तो एक्टिव फंड मैनेजमेंट क्या होता है, देखो जब कोई इन्वेस्टमेंट डिसीजंस जो होते हैं किसी भी फंड के, वो एक बंदे के ऊपर होते हैं, एक बंदा या कोई भी हो सकता है, मतलब फंड मैनेजर हो सकते हैं, जिनके ऊपर ये डिपेंड होता है कि वो पूरे मार्केट को एनालाइज करेंगे, उसके बाद उन उनके हिसाब से देखा जाएगा कि उनको सिक्योरिटीज को बेचना है, खरीदना है या फिर उसका क्या करना है। तो इस इस जो सिचुएशन है इसको हम लोग बोलते हैं कि जो फंड्स है वो एक्टिवली मैनेज किए जा रहे हैं, कि कुछ लोग इसको देख रहे हैं, इसको एनालाइज कर रहे हैं, भाई वो लोग स्टॉक मार्केट को जानते हैं, ठीक है। उसके बाद वो देख रहे हैं कि सिचुएशन क्या चल रही है, जो ग्राफ है वो अच्छा चल रहा है या नहीं चल रहा है, जो सिचुएशन है वो पूरे मार्केट की ठीक चल रही है कि नहीं चल रही है, वो उसके हिसाब से देखते हैं कि अब पैसा इस कंपनी में हमें रखना है या नहीं रखना है।
तो ये जो एक्टिव फंड मैनेजमेंट होता है इसके अंदर भी दो चीज़ें आ जाती हैं। एक तो ग्रोथ इन्वेस्टिंग स्टाइल होता है। जब भी वर्ड कहीं भी ग्रोथ आ जाएगा ना, तब आपको समझ लेना है कि यहाँ पर बात हो रही है कैपिटल अप्रिसिएशन की, ठीक है। यहाँ पर जो बंदा है वो ये चाहता है कि भाई जो मेरा पैसा है वो कैसे ना कैसे करके बढ़ जाए, ठीक है, वो ये चाहता है। उसके बाद जो दूसरा है वो हमारे पास है वैल्यू इन्वेस्टमेंट स्टाइल। यहाँ पे क्या होता है कि जो वैल्यू मैनेजर होता है ना, वो ये नहीं देखता कि अभी ये कंपनी कितना ग्रो कर रही है, क्योंकि जैसे क्या हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, पर एकदम से मान लो किसी कंपनी में उछाल आया तो वो उससे पागल नहीं हो जाते हैं, वो उन पैसों उस कंपनी में पैसा लगाएंगे जो अभी करंटली अंडर वैल्यूड है और उसको ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में इसका वैल्यूएशन बढ़ेगा, ठीक है, इसकी ये जो इंडस्ट्री है, ये जो सेक्टर है, ये आगे जाके डेवलप होगा, तो वो लोग इस सेक्टर में अपना पैसा लगाते हैं और ऑफकोर्स ऐसा होता भी है और उसके बाद उन्हें पैसा मिलता है। बट ये होता है ना कि जो लोग पेशेंस रख सकते हैं इतना सालों तक का या फिर इतने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो वो लोग इसमें पैसा लगाते हैं। बट उन जैसे कुछ लोग होते हैं जो भाई जिनको यही चाहिए कि हमारा कैपिटल बढ़े, मेरे ख्याल से ज़्यादातर लोग ऐसे ही होते हैं मार्केट में, बहुत ही जो सीरियस या फिर बहुत ही सुलझे हुए जो समझदार इन्वेस्टर्स होते हैं ना, वही ऐसे काम कर सकते हैं। बाकी जो कोई न्यू कमर है स्टॉक मार्केट में जो ये सोच के आया है कि भाई अब तो मैं माला माल हो जाऊंगा, तो वो कभी भी इसमें पैसा इन्वेस्ट नहीं करेगा। पर पता नहीं मैं एक बात क्यों बता रही हूँ, मेरे खुद की समझ से बाहर है, छोड़ो। What is passive fund management? Passive fund management क्या होता है? एक्टिव में क्या है, हमारे पास एक बंदा है, वो देख रहा है, बंदी भी हो सकती है, वो एक देख रहा है, ठीक है, वो इंडिविजुअल है, वो देख रहा है, चेक कर रहा है, एनालाइज कर रहा है मार्केट को, उसके बाद बाय करना है, सेल करना है, वो उसके अपने डिस्क्रिप्शन पर डिपेंड करता है। बट यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं, ये कुछ ऐसे म्यूचुअल फंड होते हैं जो कि ऑफर करते हैं इंडेक्स फंड्स। और इंडेक्स फंड्स मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि उसमें क्या होता है कि जो स्टॉक्स हमारे इंडेक्स में रिफ्लेक्ट हो रहे होते हैं वो लोग उसमें अपना पैसा लगाते हैं। तो वो लोग कंपनीज को एनालाइज नहीं करते, मार्केट को एनालाइज नहीं करते, इकोनॉमिक फैक्टर्स क्या चल रहे हैं उन्हें कोई मतलब नहीं है। Then narrow down on stocks to invest in. उनको पता है कि भाई ये जो इन्वेस्ट, ये जो स्टॉक्स हैं ये अच्छे चले रहे हैं, ठीक है, और ये अच्छे चलेंगे, तो वो लोग उसमें पैसा लगा देते हैं और उसके बाद वो उसी को देखते हैं, उसको नहीं मतलब कि मार्केट में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, क्या फलाना ढमकाना, उन्हें नहीं मतलब। वो लोग इंडेक्स फंड में अपना पैसा लगा के चैन से बैठ जाते हैं, ठीक है। This gives a dual advantage to the investor of having a diversified portfolio while at the same time having low expenses in fund. आपको बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ेगा और आपको एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो मिल जाता है, क्योंकि किसी भी इंडेक्स में थर्टी, फिफ्टी, सेवेंटी इतनी सारी कंपनीज हैं, तो इतने सारी कंपनी जो है उसमें भाई अब ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि मार्केट में मुझे लगता है कुछ भी हो जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता कि हर फील्ड बेकार हो जाए, हर सेक्टर की कंपनी डूब जाए, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो आपको एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो भी मिल गया। एंड ये चैप्टर अब खत्म ही होने वाला है, तो अब हम बात करेंगे इसकी what is an ETF. ETF क्या होता है?
एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स। तो as a mutual fund that trade like a stock, एक एक इंडेक्स की तरह होता है जहाँ पे जो ईटीएफ है वो रिप्रेजेंट करता है basket of stocks that reflect an index such as Nifty. जो ईटीएफ है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स, वो कुछ बास्केट ऑफ स्टॉक्स रिफ्लेक्ट करता है जैसे कि निफ्टी। और ये कोई म्यूचुअल फंड नहीं है, इसको इस पे जो मेरे HANDWRITTEN NOTES हैं उसमें मैंने इसका डिफरेंस भी बता रखा है कि ये जो है ये म्यूचुअल फंड नहीं होता है, it trade just like any other जो कंपनी में जो स्टॉक एक्सचेंजेस में जो, अ, ट्रेड्स हो रहे होते हैं बिल्कुल उसी की तरह होता है ये। And ETF price changes throughout the day fluctuating with supply and demand. जो ईटीएफ होते हैं उसका प्राइस जो होता है वो पूरे दिन रात बढ़ता रहता है। दिन रात क्यों बोल दिया मैंने, रात में तो स्टॉक मार्केट चलता नहीं है, थ्रू आउट द डे, ठीक है, मतलब जितना भी स्टॉक मार्केट का टाइम होता है उसमें वो चलता रहता है और पूरे इसका सप्लाई डिमांड फ्लक्चुएट होता है, उसमें सब कुछ होता है। अगर आपके पास मान लो कि अगर आपके पास एक ईटीएफ है, आपके पास एक एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है, तो इसका क्या मतलब है? Then you get the diversification of an index fund plus the flexibility of stock. आपको स्टॉक की फ्लेक्सिबिलिटी तो मिल ही जाएगी और आपको इंडेक्स का जितना भी इंडेक्स फंड में जितना डाइवर्सिफिकेशन होता है ना वो सारा मिल जाएगा। अलग-अलग स्टॉक्स में अपना पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हो, जिससे आपका रिस्क जो है वो कंपैरेटिवली लोअर हो जाएगा then other any other equity या फिर कोई भी इन्वेस्टमेंट अगर हम देखें तो। आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना एंड डिस्क्रिप्शन में जो मैंने आपको HANDWRITTEN NOTES का एस टू का जो लिंक दिया है उसको देखना मत भूलना। And thanks for watching, bye bye.